नीमश नगरपाली का परिस्तर में परियारण दिवस के उपलक्ष में पोधर ओपन के लिए आज खास मुहिम चलाए गई। नगरपाली के अधेक्ष स्वाधी चोपडा ने नीम और चौंपा के करीब 20 पोधे रोपित किये। स्वाधी चोपडा ने कहा कि चंद दिनों में वर्षा शुरू होने वाली है, पोधे लगानी के लिए ये सबसे माकूल समय है। ग्लोबल वार्मिंग को देखते हुए परियारों स्रक्षन के ओर ध्यान देना और पोधे लगाना हम सब का नेतिक कर्तव्य है। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में नगरपाली का द्वरा 5100 पोधे लगाए जाएंगे। जो अब हमने जल संकट को देखा है, जो हमने लगता है कि पूरे एक वर्ल्ड में और खासका हमारे अभी मद्यप्रदेश में भी और नीमच में जो जल संकट है। और हमें यह पता है कि परियावरन का जो महत्व है और जो एक ही पुरी साइकल चलती है कि जब हम ग्रीम्री प्लांटेशन पर जोड देते हैं तो बारिश भी अच्छी होती है यह पुरा साइंटिफिक प्रोसीजर है और परियावरन को ज्यान में रखते वे और पुरा नगर अगातार जो है प्लांटेशन करते रहे हमारे परियावरन के लिए बहुत आवशक है शेहर के लिए बहुत आवशक है हमारे ऑक्सिजन लेवल्स के लिए बहुत आवशक है प्रदूशन से जो हमें एक लड़ाई हमारी है उसके लिए आवशक है ग्लोबल वामिंग से लड तो यह समझदारी यह कोशिश एक मैसेज की रूप में हम चाहते हैं कि हम पूरे नगरपाली का शेत्र में दें कि आप सब भी जारा स्यदा पौधे उगाई हैं प्लांटेशन कीजिए और पौधे उगा कि उनको संभाल लिए भी सही क्योंकि यह जो सारे पौधे हैं इनहीं क कि यह कोशिश है कितने पौधे आज लगाए गाए हैं देखिए आज हमने पर शुरुबाती क्योंकि यह जो हमने लगाए हैं वो बड़े कैनोपी वाले पौधे हैं हमने आप नीम लगाया है चंपा लगाया है तो एक डिस्टेंस इनमें रखना था तो लगभग लगभग